Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। भारत सरकार चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, जब भी किसी पॉलिसी को या जब भी किसी वेलफेयर प्रोग्राम को वो बनाते हैं तब वो कोशिश करते हैं कि भारत में सभी कम्युनिटीज को हिस्सा मिले और उनका पार्टिसिपेशन बढ़े। अगर ऐसा नहीं होता है तो किसी के लिए भी सरकार और देश चला पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा, जिसको कि हम एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल के मदद से हम समझ सकते हैं। हमारा पड़ोसी मुल्क है Pakistan और Pakistan में एक सबसे बड़ा प्रोविंस है जिस प्रोविंस का नाम है balochistan। अब जब से Pakistan भारत से अलग हुआ तब से balochistan के लोग ये चाहते हैं कि वो Pakistan से अलग हो और एक अपना वो सेपरेट देश बनाए। इसके पीछे का वजह भी वही है कि Pakistan की सरकार में balochistan के लोगों का कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं है। एज अ रिजल्ट क्या हुआ कि balochistan में बहुत सारे छोटे बड़े आर्म्ड ग्रुप का फॉर्मेशन होता है जो कि कॉन्टिन्यूअसली Pakistan के आर्मी के ऊपर अटैक करते हैं। इन्हीं सब ग्रुप्स में से एक ग्रुप है जिसका नाम है Majeed Brigade। ये एक सुसाइड ग्रुप है और ये Pakistan के आर्मी के नाक में दम करके रखा है। इस वीडियो में हम समझेंगे Pakistan और balochistan और वहां के जो ऑनगोइंग सिचुएशन है उसके मदद से कि क्यों पॉलिसी के फॉर्मेशन में इंक्लूसिवनेस जरूरी होता है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये पड़ता है balochistan में gwadar port और यहाँ पे पड़ता है चाबहार पोर्ट। चाबहार पोर्ट पड़ता है ईरान में और gwadar पड़ता है Pakistan में, और इस gwadar port को चाइना Pakistan के मदद से डेवलप कर रहा था। अब चाइना और Pakistan के बीच में एक इकोनॉमिक डील साइन होती है जिस इकोनॉमिक डील को कहते हैं चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर, जहां पे balochistan प्रोविंस या कह लें Pakistan में अलग-अलग लोकेशन में चाइना इन्वेस्टमेंट कर रहा था। लेकिन जैसे ही चाइनीज इन्वेस्टमेंट balochistan में घुसता है वैसे ही यहाँ के लोग काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से रेजिस्ट करते हैं और चाइनीज इंजीनियर्स हो गया या वहाँ के जो वर्कर्स हो गए उनके ऊपर इतने अटैक्स किए जाते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ चाइना को सारे प्रोजेक्ट्स को रोक देना पड़ता है। अब baloch liberation army और Pakistan के फोर्सेस के बीच में अटैक होना या Pakistan के फोर्सेस के ऊपर अटैक करना baloch liberation army के द्वारा ये कोई नई बात नहीं है। इसी में से एक अटैक किया जाता है 20 मार्च को यानी कि वेंसडे को, जो कि gwadar port के आसपास किया जाता है, जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफ Pakistan का ये कहना है कि उसमें 8 मिलिटेंट्स मारे गए और 2 security personnel की भी जान गई। लेकिन वहीं baloch liberation army के द्वारा ये कहा जाता है कि उनके द्वारा जो सुसाइड अटैक किया गया था उसमें 25 सिक्योरिटी फोर्सेस मारे जाते हैं। अब baloch liberation army को Pakistan ऑफिशियली उनको टेररिस्ट कहता है, लेकिन वहीं पे baloch liberation army का ये क्लेम है कि वो Pakistan से अलग होना चाहते हैं और वो एक अपना सेपरेट देश बनाना चाहते हैं। अब वैसे तो Pakistan में बहुत सारे आर्म्ड ग्रुप हैं जो जिनका की रिलेशन Pakistan के गवर्नमेंट के साथ बेहद खराब है। उसी में से एक ग्रुप का फॉर्मेशन या कह ले वो काफी एक्टिव होता है 2011 से, जिस ग्रुप का नाम है Majeed Brigade।
ये एक सुसाइड स्क्वाड है जिसका नाम दिया गया था balochistan में दो भाइयों के नाम के ऊपर जिनका सरनेम मजीद था। इसके बारे में हम जानेंगे अभी कुछ देर में। अब क्योंकि balochistan Pakistan का सबसे बड़ा प्रोविंस है और यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज भी काफ़ी हैं, ऑयल रिजर्व भी काफ़ी हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ balochistan तो काफ़ी मिनरल रिच प्रोविंस है, लेकिन यहाँ के लोगों का जो हाल है वो बहुत ही ख़राब है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ Pakistan balochistan में कोई भी डेवलपमेंट का काम नहीं करते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट ऑफ Pakistan है वो ये चाहते हैं कि balochistan का जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसका इस्तेमाल किया जाए। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए जो balochistan के लोग हैं वो काफ़ी खफा रहते हैं सरकार से और वो अपने आप को Pakistan का हिस्सा नहीं मानते हैं। ब्रिटिशर्स भारत से जाते हैं और भारत और Pakistan दो अलग-अलग देश बनता है। कुछ उस समय से ही जो balochistan के लोग थे वो भी एक अपना सेपरेट नेशन चाह रहे थे, लेकिन क्या होता है कि उस वक्त जबरदस्ती का balochistan को Pakistan में मिला लिया जाता है और जब Pakistan balochistan को जबरदस्ती अपने Pakistan का ऑफिशियल मैप में इंक्लूड करता है तब से जो balochistan के लोग हैं वो काफी खफा होते हैं और थोड़े बहुत जो रेजिस्टेंस था वो उस वक्त से ही शुरू हो जाता है। लेकिन समय बीतता गया, उसके बाद क्या होता है कि Pakistan में कभी भी कोई स्टेबल गवर्नमेंट नहीं रहा। Pakistan में कोई भी एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर नहीं हुए हैं अब तक जो अपने पूरे पांच साल का टेन्योर को पूरा कर पाए। और जिनको पता है उनको तो ये मालूम होगा कि Pakistan के पॉलिटिक्स में जो पंजाब प्रोविंस के लोग हैं उनका काफी बड़ा एक दखल है, या यूं कह ले कि वो Pakistan के गवर्नेंस में Pakistan के जो पंजाब प्रोविंस के लोग हैं उन्हीं का पार्टिसिपेशन है, चाहे वो क्रिकेट टीम हो गए या Pakistan आर्मी हो गया या Pakistan के पॉलिटिक्स में हो गया। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि जो सरकार है उनको तो काफी इंटरेस्ट है balochistan के मिनरल्स में, लेकिन यहाँ के लोगों में उनमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। उसी में एक घटना घटता है 1972 में, ध्यान रखिएगा 1971 में Pakistan और भारत के बीच में एक जंग होता है जिसमें कि एक नया देश का फॉर्मेशन होता है बांग्लादेश। इसी चीज को देखते हुए balochistan में एक पार्टी जिसका नाम नेशनल अवामी पार्टी होता है वो सत्ता में आते हैं और तब Pakistan के जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो होते हैं जुल्फिकार अली भुट्टो। और क्योंकि भारत और Pakistan के बीच में जंग होता है, बांग्लादेश का फॉर्मेशन होता है, तो इन्हीं सब चीजों से इंस्पायर होते हुए नेशनल अवामी पार्टी भी ये कोशिश करते हैं कि वो एक सेपरेट नेशन बनाए। लेकिन क्योंकि जुल्फिकार अली भुट्टो ये कभी भी पसंद नहीं करते हैं कि एक सेपरेट नेशन को बनाया जाए, क्योंकि ठीक कुछ दिनों पहले ही Pakistan का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा Pakistan से कट के अलग हो जाता है, तो वो एक दूसरा बड़ा हिस्सा को Pakistan से कट के अलग होना नहीं देना चाहते थे। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि नेशनल अवामी पार्टी और उनके डिमांड को काफी ब्रूटल तरीके से दबाया जाता है और इनफैक्ट जो बार-बार balochistan प्रोविंस के लोगों को दबाया जा रहा है, ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों वहां के लोग अब अपने आप को और भी स्ट्रॉन्गर तरीके से Pakistan को या वहां की सरकार को अपोज करते हैं। जैसे जैसे Pakistan की सरकार balochistan के लोगों का जो हक है उसको नहीं दे रहे हैं या उसको इग्नोर कर रहे हैं, वैसे वैसे ये देखा गया है कि Pakistan के फोर्सेस और balochistan के लोगों के बीच में बहुत बार लड़ाइयाँ हुई हैं, जिसमें कि बहुत सारे बेकसूर लोग भी मारे गए हैं, बहुत सारे जो baloch liberation army के लोग हैं वो लोग भी मारे गए हैं और साथ में पाकिस्तानी फोर्सेस भी मारे गए हैं। इसी में काफी एक इंटरेस्टिंग घटना घटता है 2 अगस्त 1974 को, जहां पे एक यंग लड़का, एक बलूची लड़का जुल्फिकार अली भुट्टो को वो मारना चाहता था, क्योंकि जुल्फिकार अली भुट्टो क्वेटा में एक पब्लिक गैदरिंग को वो अटेंड करने के लिए आए थे। और मजीद क्या करता है कि एक सामने वाले पेड़ पे वो चढ़ जाता है अपने हाथ में ग्रेनेड लेके, और मजीद के द्वारा जो अटेम्प्ट किया जाता है उसको देख के ऐसा लगता है कि उनको ये मालूम था कि अगर वो जुल्फिकार अली भुट्टो के ऊपर अटैक करेंगे तो उस अटैक में उनकी भी जान जा सकती है। लेकिन ग्रेनेड का मिस हैंडलिंग से क्या होता है कि ग्रेनेड मजीद के हाथ में ही फट जाता है। एज अ रिजल्ट मजीद की जान चली जाती है और जुल्फिकार अली भुट्टो को कुछ नहीं होता है। उसके बाद जिस तरीके से मजीद के द्वारा ये अटेम्प्ट किया जाता है, इस अटेम्प्ट को balochistan में तकरीबन सभी लोग काफी अप्रिशिएट करते हैं और उसे काफी प्रेरणा लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि एक दूसरा घटना घटता है मार्च 17 2010 को, जहां पे क्वेटा में ही Pakistan के द्वारा ये कहा जाता है कि एक घर को घेरा जाता है जिस घर में कुछ बलूची मिलिटेंट्स छुपे हुए थे। उसमें क्या होता है कि उसमें एक लड़का होता है जो कि मजीद, जो 1974 में जिसके हाथ में ग्रेनेड फट गया था, वो उसका भाई रहता है। तो वो क्या करता है कि वो जितने भी जो उनके लोग होते हैं उनको कहता है कि आप यहाँ से चले जाओ, और जब तक वो Pakistan के फोर्सेस को लड़ाई में उलझा के रखता है। कहने का मतलब है कि वो एक लड़का Pakistan के आर्मी से लड़ता है और अपने दोस्तों को वहां से सक्सेसफुली भगा देता है। उस एनकाउंटर में क्या होता है कि मजीद तो मारा जाता है, लेकिन जिस तरीके से उसने डेयरिंग काम किया था लोग उसको काफी अप्रिशिएट करते हैं और balochistan में काफी एज एन हीरो उनको पोर्ट्रे किया गया। इन्हीं सब चीजों को देखते हुए, क्योंकि मजीद के बड़े भाई और छोटे भाई दोनों को balochistan में काफी रिस्पेक्टेड तरीके से देखा जाता है, इन्हीं सब चीजों को देखते हुए baloch liberation army के एक लीडर जिनका नाम असलम है, वो एक सुसाइड ब्रिगेड को बनाते हैं दिसंबर 30 2011 को, और उनका मेन काम ही होता है Pakistan के आर्मी या वहां के लीडर्स के ऊपर अटैक करना और अपने हक को डिमांड करना। और बहुत सारे जो सुसाइड अटैक्स हुए हैं रिसेंटली, उसमें ये कहा जाता है कि Majeed Brigade का एक बहुत ही बड़ा एक्टिव रोल है, और कहीं ना कहीं चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर अगर balochistan में नहीं चल पाया या उसे हॉल्ट करना पड़ गया तो उसके पीछे का भी बहुत बड़ा जो क्रेडिट है वो Majeed Brigade को ही जाता है। तो इस पूरे आर्टिकल से या इस पूरे एग्जाम्पल से हमें एक चीज तो समझ में आता है कि अगर देश को चलाना है तो वहां पे जितने अलग-अलग जो कम्युनिटीज रह रहे हैं और अगर कहीं पे कोई डेवलपमेंट का काम होता है तो मेक श्योर किया जाए कि वो डेवलपमेंट सभी लोगों तक पहुंचे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.